हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। बच्चों आज हम देख रहे हैं new learnwell science class 7 chapter number 12 है motion and time. तो इसका एक्सप्लेनिंग वीडियो हम पहले डाल चुके हैं, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में से जाके लिंक देख, लिंक से वो वीडियो देख सकते हो, ठीक है। और आज हम इसके क्वेश्चन आंसर पे डिस्कस होने वाले हैं, ठीक है। इसके exercise के जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं उन पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। चलो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेटेस्ट प्रैक्टिस का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है एमसीक्यूज टाइप, जिसमें पहला क्वेश्चन है the length of the shadow will be the longest at, मतलब शैडो की लेंथ जो होती है सबसे लॉन्गेस्ट कब होती है, which time होती है, ठीक है। तो सुबह 8 बजे शैडो जो बनती है हमारी वो सबसे लंबी शैडो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is uniform motion. Uniform motion इनमें से कौन है? तो देखो पहला ऑप्शन सही है यहाँ पे, a bullet travelling with a constant speed in the straight line, यानी कि जो बंदूक की गोली होती है स्ट्रेट लाइन में जो ट्रैवल करती है, ये एक यूनिफॉर्म motion का टाइप है। नेक्स्ट सी वाला क्वेश्चन है with what speed should a car travel, मतलब कार को एक किस स्पीड से ट्रेवल करना चाहिए so that it can, can cover a distance of 5 kilometre 5 hours, ठीक है। तो देखो 5 किलोमीटर 5 आवर्स का तो हमने पढ़ा है डिस्टेंस इक्वल टू होता है टाइम अपॉन, एक मिनट, हमने पढ़ा है speed equal to time upon वो डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहाँ पर डिस्टेंस है 5 किलोमीटर और टाइम है 5 आवर्स, यानी 5 डिवाइडेड बाई 5, यानी कि answer is 1 kilometre पर आवर्स की स्पीड होगी। अगला डी वाला क्वेश्चन है time can be measure, time को मेजर किस यूनिट में करते हैं? तो टाइम को जो मेजर करते हैं वो हम क्वार्टर्स यानी बॉस से ही करते हैं। Which of these is correct, इनमें से कौन सा करेक्ट है, वो ठीक है, टाइम और डिस्टेंस का फॉर्मूला कौन सा करेक्ट है? तो distance equal to speed into time, ये करेक्ट है, ठीक है। आगे है which graph represent a body in the uniform motion. तो यूनिफॉर्म motion के लिए मैंने जब आपको चैप्टर एक्सप्लेन किया था अच्छे से, तो मैंने बताया था कि यूनिफॉर्म motion में हमेशा स्ट्रेट लाइन होती है, तो आपका right answer second. Next question number 2 fill in the blanks है। तो पहला देख लेते हैं हम, if the distance time graph is curved. देखो अगर डिस्टेंस टाइप्स, डिस्टेंस और टाइम जो ग्राफ है उसमें अगर लाइनिंग हमारी कर्व्ड आती है, ठीक है, तो इस समय नॉन यूनिफॉर्म motion का ये टाइप है, क्योंकि अभी मैंने जस्ट बताया था यूनिफॉर्म motion में तो स्ट्रेट लाइन आती है, ठीक है। The speed, next question, the speed of a moving body can be represented graphically by distance to graph, सही है, ठीक है।
distance time graph से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। The slope of the distance time graph represent is speed, ठीक है। जो स्लोप होता है distance time और ग्राफ का वो speed को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, क्योंकि ये डिस्टेंस होती है और ये टाइम होता है, ठीक है। Distance over time, distance upon time speed होती है, फॉर्मूले हमने बताया था। आगे है ई वाला, डी वाला, discover that a swing pendulum. Pendulum को किसने डिस्कवर किया था? तो इसका राइट आंसर है गैलीलियो गैलीली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the time taken by a pendulum to complete one oscillation. तो मैंने बताया था जब आपको चैप्टर एक्सप्लेन किया था, एक ऑक्सीलेशन को जो हम कंप्लीट करने में जो टाइम लगता है वो आपका टाइम पीरियड होता है, ठीक है। अगर आपने चैप्टर एक्सप्लेनिंग वीडियो नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, वहाँ से जाके देख सकते हो, आपको पूरा चैप्टर जो आपके डाउट्स हैं वो सब क्लियर हो सक हो जाएंगे। After fill in the blanks type, third question is true false. Then first question, the resting position of a bob. Pendulum में जो बोब होता है बीच में जो लटकता है उसका जो रेस्टिंग पोजीशन होता है उसे हम मीन कहते हैं क्या? बिल्कुल सही बात है, वो मीन पोजीशन होता है, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। Symbol of SI units are represent in the singular, बिल्कुल सही है, जो एसआई यूनिट्स होती है उनको हम सिंगुलर में रिप्रेजेंट करते हैं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। जैसे मीटर होती है डिस्टेंस की, है ना, और <clears throat> time की सेकंड होती है, ये सब एसआई यूनिट्स होती हैं। How fast और slow a body is moving can be decided with the help of the speed, बिल्कुल सही स्टेटमेंट्स है, ठीक है। कोई बॉडी अगर फास्ट है तो हम बोलेंगे कि इसकी speed ज़्यादा है, कोई बॉडी कम है, स्लो है तो हम बोलेंगे speed कम है, यानी speed को डिफाइन कर सकते हैं हम। फोर्थ क्वेश्चन है, for a object at rest the distance time graph is straight line parallel to x axis, बिल्कुल सही है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट में होता है, ठीक है, तो उसका ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, देखो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, ठीक है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल बनता है अगर बॉडी रेस्ट में तो, ठीक है। ये आपकी डिस्टेंस होती है इधर, इधर आपका टाइम होता है नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a moving simple pendulum shows periodic motion, बिल्कुल सही है, ठीक है। जो हमारा पेंडुलम होता है ये पीरियोडिक motion को शो करता है। अगला है a body is uniform motion has a constant speed, ठीक है, तो इस स्टेटमेंट फॉल्स है क्योंकि यूनिफॉर्म motion में कांस्टेंट speed नहीं होती है। कांस्टेंट speed जो होती है आपके यूनिफॉर्म motion में होती है, नॉन यूनिफॉर्म motion में कभी नहीं होती। अगला जो आपका क्वेश्चन टाइप है फोर्थ, वो है वेरी शॉर्ट टाइप, तो आप यहाँ से देख सकते हो। First question, what is the change in position of body, ठीक है, बॉडी की पोजीशन में जो चेंज होता है इसे ही हम क्या बोलते हैं, motion बोलते हैं, ठीक है।
What is next question, what is another name of the sand globe. तो सैंड ग्लोब को हम हावर ग्लोब, हावर ग्लास भी बोल सकते हैं, क्योंकि सैंड ग्लोब मैंने आपको बताया था जब चैप्टर एक्सप्लेन किया था तब कि जो सैंड ग्लोब होती है वो आपके वन हावर को डिनोट करती है, ठीक है। उसमें जो मिट्टी भरी होती है वो एक हावर का एक तरह से सिंबल होता है, रिप्रेजेंटेशन होता है। सी वाला है what is the small metallic ball of the simple pendulum called, ठीक है। जो आपका पेंडुलम होता है ऐसे, इसमें ये जो एक यहाँ पे पेंडुलम होता है और यहाँ पर ऐसे एक ये होता है, इसको बॉब बोलते हैं। ये जो राउंड शेप में होता है इसको क्या होता है, बॉब। तो राइट आंसर बॉब। अगला है what is SI unit of time. तो टाइम का एसआई यूनिट सेकंड होता है, अभी जस्ट मैंने आपको बताया था। Which device is use to measure distance in a car, ठीक है। कार में जो डिस्टेंस को मेजर करता है आप, ठीक है, वो ऑडोमीटर होता है, जो कि सामने बिल्कुल लगा होता है हैंडल के पास, ठीक है, वो ऑडोमीटर होता है जिसमें डिस्टेंस का मेजरमेंट होता है। अगले आपके शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर है और उनका फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज एन ऑक्सीलेशन, ठीक है, ऑक्सीलेशन क्या होता है, ठीक है। तो हम देखते हैं इसका आंसर, बहुत ही सिंपल इसका आंसर है। <clears throat> देखो, the act of moving to and fro over a central point is called oscillation, यानी किसी सेंट्रल पॉइंट के अकॉर्डिंग जो मूविंग एक्ट होता है उसे ऑक्सीलेशन कहते हैं, जो कि पेंडुलम होता है। अभी मैंने बताया था कि ये आपका पेंडुलम है, एक मिनट, और ये आपका ये मूव, ये जो बॉब होता है ये मूवमेंट करता है, ठीक है, अप राइट अप राइट ऐसे ऐसे मूवमेंट करता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है वो है what is the time period. Time period क्या होता है, तो देखो time taken for the pendulum, यानी पेंडुलम जो होता है वन ऑक्सीडेशन को कंप्लीट करने में जितना टाइम लेता है that is called time period. Simple सा क्वेश्चन है आपका। Next question, question number two, three है आपका what are the stop watches used for, यानी स्टॉप वॉचेज का क्या यूज है, ठीक है। तो इसका हम आंसर देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल इसका आंसर है। देखो stop watches are used to measure small interval of time, यानी कि अगर छोटे इंटरवल होता है टाइम का, उसको मेजर करने के लिए हम स्टॉप वॉच यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं दौड़ रहा हूँ, ठीक है, तो मैं पाँच मिनट में कितनी रनिंग क्लियर करूँगा, तो इस चीज़ को हम स्टॉप वॉच से क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, जो कि आती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है what does a distance time graph indicate, यानी distance time graph जो है क्या इंडिकेट करता है, ठीक है। तो इस सारे क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, सिर्फ आपको चैप्टर को समझने का देरी है, इसलिए आप जाके वीडियो देख सकते हो, बहुत इजी वे में मैं आपको चैप्टर समझाया हूँ। तो distance time graph किस चीज़ को इंडिकेट करता है, distance time graph speed को इंडिकेट करता है, ठीक है। हम देखते हैं इसका आंसर। देखो A distance time graph indicate how distance travel by a moving object change with time, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट है, मूविंग ऑब्जेक्ट है, वो टाइम के साथ में कितने डिस्टेंस को कवर कर रहा है, इसी चीज़ को हम distance time graph में शो करते हैं। It has two axis, इसमें दो एक्सिस होती है, एक तो परपेंडिकुलर होती है एक दूसरे के, ठीक है। अभी मैंने आपको बनाया भी था distance time graph, ऐसा होता है देखो ऐसे, ठीक है। ये आपके एक्स एक्सिस होती है और ये आपकी वाई एक्सिस होती है, ठीक है। यहाँ पर हम डिस्टेंस को शो करते हैं और यहाँ पर हम टाइम को शो करते हैं, ठीक है। जैसे जैसे हमारा टाइम बढ़ता जाता है, जैसे जैसे डिस्टेंस भी बढ़ती जाती है। तो ये सब के लिए अलग अलग होता है। यूनिफॉर्म Motion के लिए ऐसा होता है स्ट्रेट, और जबकि नॉन यूनिफॉर्म Motion के लिए ऐसा हो सकता है कर्व्ड, ठीक है, जो भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है डिफाइन नॉन यूनिफॉर्म Motion, यानी नॉन यूनिफॉर्म Motion को डिफाइन करना। देखो बहुत ही सिंपल आंसर है। The type of motion in which moving object cover a unequal distance, यानी कि जो मूविंग ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ पर अनइक्वल डिस्टेंस को कवर करता है, तो ये नॉन यूनिफॉर्म होती है। और अगर इक्वल डिस्टेंस को कवर करता है तो वो यूनिफॉर्म Motion होता है, ठीक है। तो यानी कि बहुत ही सिंपल है, अनइक्वल डिस्टेंस को कवर करता है वो इक्वल इंटरवल्स में। जैसे मान लीजिए हम बाइक चला रहे हैं, ठीक है, तो हाफ एन आवर के लिए मान लीजिए हमारी स्पीड फिफ्टी थी, उसके बाद हाफ एन आवर के लिए सिक्सटी हो गई, तो ये अनइक्वल डिस्टेंस वाला सिस्टम हो गया, that is non uniform Motion. आगे हम देखते हैं लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर। लॉन्ग का पहला क्वेश्चन है what do you mean by the slow and fast motion. Slow और फास्ट Motion से आपका क्या मतलब है, ठीक है, तो इसका आंसर हम देखते हैं। देखो the object that are moving at slow speed, कोई ऑब्जेक्ट स्लो स्पीड से मूवमेंट करता है, are said to in the slow motion, उसको हम स्लो Motion में कह सकते हैं। Whereas the object that are moving in the fast speed that is called fast motion, ठीक है, सिंपल सा है। तो स्लो स्पीड से चलेगा स्लो Motion, और जो फास्ट स्पीड से चलेगा फास्ट Motion. जैसे object like car, scooter, buses, motor bikes, ये सब क्या होती है, फास्ट चलती है, तो ये फास्ट वाले हैं। और कुछ स्लो भी चलती है, जैसे साइकिल है, ठीक है, तो साइकिल मोटरसाइकिल की कंपैरिजन में क्या चलती है, स्लो चलती है, ठीक है। तो जो भी व्हीकल्स होते हैं वो सब फास्ट Motion में होते हैं। और नीचे भी कुछ दिया गया है, देखो यहाँ से आप इसको आराम से कॉपी कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है सेकंड लॉन्ग टाइप का, distinguish between uniform Motion and non uniform Motion. बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छा चैप्टर है ये, ठीक है। तो यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म Motion है, उनके बीच में हम डिफरेंस देखते हैं। देखो यूनिफॉर्म Motion क्या होगा, ठीक है, अभी बताया था मैंने थोड़ी देर पहले आपको कि अगर इक्वल डिस्टेंस को इक्वल टाइम में कवर करते हैं तो ये यूनिफॉर्म Motion होता है। आप यहाँ से पढ़ भी सकते हो। The type of motion in which moving object covers equal distance in equal interval. देखो इक्वल डिस्टेंस को इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में कवर करता है तो यूनिफॉर्म Motion होता है। जैसे एक कार है जो 50 किलोमीटर आवर की स्पीड से चलती है, यानी कि हर घंटे में 50 किलोमीटर डिस्टेंस को कवर करती है, ठीक है। अगले घंटे में भी वो 50 किलोमीटर को कवर करेगी और हाफ आवर में 25 को कवर करेगी, ठीक है, और उस 15 मिनट में 12.5 को कवर करेगी। तो ये जो Motion हुआ वो इक्वल टाइम के अकॉर्डिंग इक्वल Motion हो गया। हमें पता है कि भाई कोई कार एक घंटे में 50 चल रही है तो आधे घंटे में वो 25 चलेगी, 25 चलेगी, ठीक है, और 15 मिनट्स यानी कि उसमें वो 12.5 किलोमीटर कवर करेगी। तो ये टाइप जो Motion होता है ये यूनिफॉर्म होता है, ठीक है। और अगला टाइप है नॉन यूनिफॉर्म, इसमें equal distance unequal distance cover होती है इक्वल टाइम्स में। देखो the type of motion in which moving object covers unequal distance, यानी अनइक्वल डिस्टेंस को कवर करता है इन इक्वल टाइम, यानी कि इक्वल टाइम ऑफ इंटरवल में, ठीक है। जैसे देखो एग्जांपल, एक, एक कार है moving on a busy road, अगर कार बिजी रोड पे मूव करती है वो आपका नॉन यूनिफॉर्म Motion होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मार्केट में आप जाते हो अभी अपने पेरेंट्स के साथ में, तो आपने देखा होगा कभी हमारी बाइक स्लो होती है, कभी फास्ट होती है, ठीक है, कभी कोई सामने आ जाता है तो हमें स्लो करनी पड़ती है, अगर रास्ता साफ है तो हम तेज़ चलाते हैं। तो इस टाइप का जो Motion होता है मार्केट्स में या बिजी रोड्स में वो नॉन यूनिफॉर्म Motion होता है, नॉट यूनिफॉर्म, ओके। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लॉन्ग का जो सी क्वेश्चन है वो है give a brief account of different type of clocks used in early times, ठीक है। अर्ली टाइम्स में जो डिफरेंट टाइप की क्लॉक्स यूज होती थी उनके बारे में हमें क्या बताना है। देखो पहले के ज़माने में काफ़ी टाइप के क्लॉक्स का यूज करते थे फॉर टाइम मेजर के लिए, तो उनमें से एक है सन सनडायल, ठीक है, जिसे हम यहाँ पे समझते हैं। देखो sundial worked on the principle that are position and the length of the shadow, यानी कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ की पोजीशन और उसकी लेंथ के शैडो के लेंथ के अकॉर्डिंग हम इसको यूज करते थे। Cast by an object change with position of the sun in sky, यानी कि सन के कारण जो हमारी शैडो चेंज होती है, आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि सुबह मॉर्निंग टाइम में हमारी शैडो बहुत ज़्यादा लेंथ मतलब लेंथ में होती है, फिर धीरे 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 आफ्टरनून तक हमारी शैडो का लेंथ क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यानी कि इस शैडो के लेंथ के अकॉर्डिंग अगर हम टाइम को मेजर करें तो ये सनडाइल होता है, सनडाइल के द्वारा मेजर करते हैं। आगे आपका मेजरिंग एक टाइप और होता है, वो होता है आपका सैंड क्लॉक, ठीक है। सैंड क्लॉक जो होती है आपकी कुछ इस टाइप की होती है, देखो ऐसे, इसमें ऊपर भी ऐसे होता है, ऐसे ऐसे टाइप की होती है, इसमें मिट्टी भरी होती है अंदर, इसलिए इसको सैंड क्लॉक बोलते हैं। ये हावर क्लॉक भी हम इसको बोल सकते हैं क्योंकि ये वन आवर को डिनोट करती है। तो देखो the sand clock works on the principle that a definite amount of sand takes a constant time to fall from the upper chamber, यानी कि ऊपर के चैम्बर में मिट्टी भरी होती है और वो नीचे के चैम्बर में आने में एक फिक्स अमाउंट ऑफ टाइम लेती है, ठीक है, नीचे के चैम्बर में आने में। तो वो टाइम जो होता है वो फिक्स, वो बना <coughs> उसको हमने वन आवर नोट किया है कि इसमें जो ऊपर मिट्टी भरी रहती है वो एक घंटे में नीचे आ जाएगी, यानी कि मिट्टी जो भरी रहती है वो कंप्लीट जब नीचे आ जाती है तो हम समझ लेते हैं कि वन आवर कंप्लीट हो गया। तो यानी कि ये है सैंड क्लोज। <coughs> अगला है पेंडुलम, ठीक है। एक क्लॉक होती है जिसे हम पेंडुलम क्लॉक कहते हैं, और ये गैलीलियो गैलीली ने डिस्कवर की थी इस चीज़ को। देखो pendulum clock was the also use in the measure time and it takes the fix time to be complete the one oscillation, यानी कि एक ऑक्सीलेशन को कंप्लीट करने में एक फिक्स टाइम लेती है जिसे हम बोलते हैं time period. Okay, the to and fro movement of a swinging pendulum is called oscillation. Oscillation क्या होता है मैं बताता हूँ आपको। देखो ये आपका पेंडुलम है, ठीक है, ऐसा कुछ आपका पेंडुलम होता है, स्ट्रिंग्स होती हैं और ये आपकी स्ट्रिंग है, इसके साथ में आपका एक बोब लटका होता है, बोब एक गोल गोल टाइप का कोई वजन का होता है थोड़ा। तो ये क्या है, ऐसे एक र-, एक यहाँ से स्टार्ट करता है, इधर चलता है, फिर दोबारा इधर जाता है और फिर इधर जाके और फिर यही पोजीशन पर आ जाता है। तो ये हो गया आपका वन ऑक्सीलेशन। कितना हो गया, वन ऑक्सीलेशन। तो इस वन ऑक्सीलेशन को कंप्लीट करने में जो टाइम लगता है उसे टाइम पीरियड कहते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से पेंडुलम का यूज करते हैं, ठीक है। अगर आपको इस चीज़ को अच्छे से समझना है कि पेंडुलम का कैसे यूज करते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में इस चैप्टर का एक्सप्लेनिंग वीडियो है, आप वहाँ से जाकर उसे वॉच कर सकते हो, पूरे चैप्टर को आप इजीली समझ सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डी डी वाला है आपका question, what points should be kept in mind while plotting a graph, यानी ग्राफ बनाने के वक्त टाइम हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। वेरी सिंपल क्वेश्चन है, देखते हैं इसका। देखो एक ग्राफ को प्लॉट करने के लिए, प्लॉट मीन्स होता है ग्राफ को बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। यहाँ तो यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए गए हैं तो ये आप हम पढ़ सकते हैं। पहला पॉइंट है choose a scale so as it utilise the maximum part of the graph paper, यानी कि हमें एक स्केल लेना है जिससे कि हम, अ, उस पर्टिकुलर, अ, जो प्लॉटिंग है उसको हम कवर कर सके, और हमें ये पेपर पे लेना है।
सेकंड पॉइंट है कीप इन माइंड that, हमेशा ध्यान रखना चाहिए <clears throat> the difference between the highest and lowest values of each quantity, चाहे वो डिस्टेंस हो या टाइम हो, उनके हाईएस्ट और लोएस्ट वैल्यू को हमें ध्यान रखना चाहिए। थर्ड पॉइंट है keep in mind the intermediate values of each quantity, her quantity की इंटरमीडिएट वैल्यू को भी ध्यान रखना चाहिए, जैसे 1 मीटर, 2 मीटर, 3 मीटर जो भी वैल्यू होती है, या फिर 1 second, 2 second, 3 second, 1 hour, 2 hour, 3 hour, ठीक है। और so that scale chosen the convention to mark the value on the graph, यानी कि ग्राफ पर हम जो वैल्यू को मार्क करते हैं तो हमें मतलब स्केल भी कुछ इसी टाइप का लेना चाहिए। अगला है mark the values for the time and distance on the respective axis according to the scale chosen. और जो भी हमारी डिस्टेंस है, जो भी टाइम है, उनकी वैल्यूज़ को मार्क करना चाहिए, ठीक है। ये आपका एक तरह से ऐसा होता है, ये एक्सिस होती है आपकी, बताया था मैंने, और ये आपकी वाई एक्सिस होती है जहाँ पर आपके डिस्टेंस को लिखा जाता है और एक्सिस पे आपके टाइम को लिखा जाता है, ठीक है। तो इनकी जो इंटरमीडिएट वैल्यूज होती है उनको हमेशा ध्यान रखना चाहिए और अच्छे से हमें इनको प्लॉट करना चाहिए। फिर हमें अगला है join all the mark points, जो भी आपके पॉइंट मार्क किए गए हैं जैसे उनको ज्वाइन करना चाहिए with the pencil extending the line to 0 second and the distance, ठीक है, जो भी है। जैसे आपका distance time graph दिखाया गया है, ठीक है। तो मैं आपको इसमें समझा देता हूँ। जैसे देखो ये आपका फिक्स एक, अ, स्केल है, जैसे 3 सेकंड, फिर अगला भी 3 का अंतराल है, फिर अगला भी 3 का अंतराल है, फिर अगला भी 3 का अंतराल है, मतलब ये डिफरेंस 3 दिन का है। इधर देखते हैं तो हम डिफरेंस 4 4 का है, तो ये हमें ध्यान रखना चाहिए इन वैल्यूज का, ठीक है। और पॉइंट्स का भी ध्यान रखना चाहिए, जैसे भाई, आ, डिस्टेंस है मीटर्स में, यानी 12 मीटर को कवर किया उसने 9 सेकंड में, तो आपका ये पॉइंट यहाँ पे बनेगा ऐसे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है आपका कि distance time graph में हमें ये शो करना है वैल्यूज, ठीक है। अभी जो मैंने ग्राफ बताया था वो इसी क्वेश्चन का ग्राफ है। इसमें देखो टाइम 3 सेकेंड, 4 और 3 दूनी 6 सेकेंड है ना, 3 टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री फोर जा ट्वेल्व, मतलब टाइम में तीन तीन सेकेंड का अंतराल है। और डिस्टेंस में फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, यानी कि फोर फोर मीटर का, मीटर में डिस्टेंस हमारी मीटर का अंतराल है, ठीक है। तो इसका मैं एक बार और दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो ये आपका distance time graph था। देखो यहाँ पर आपका टाइम लिया गया है नीचे एक्स, एक्स एक्सिस पे, और टाइम में देखो तीन तीन सेकंड का अंतराल है बिल्कुल, थ्री टू जा सिक्स, नाइन और ट्वेल्व, ये आपका डिस्टेंस लिया गया है, यहाँ पर फोर फोर का अंतराल है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको क्या करना है, ये बनाना है। और ये एक यूनिफॉर्म Motion है तभी जाके इसमें स्ट्रेट लाइन आ रही है, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म होता तो आपकी लाइनिंग कुछ ऐसा आती, देखो ऐसे जो भी ऐसे आती, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको बना लीजिए।
अगला क्वेश्चन है आपका सॉल्व। अच्छा, ये सारे आपके लॉन्ग टाइप के कंप्लीट हो चुके हैं। आगे आपके कुछ न्यूमेरिकल्स हैं क्वेश्चन सेवन में, ठीक है। जैसे पहला न्यूमेरिकल्स हम पढ़ लेते हैं, एक कार है जो ट्रेवल कर रही है दिल्ली से आगरा, ठीक है, थ्री आवर्स ट्रेवल करती है, टाइम थ्री आवर्स दे रखा है, और कितने डिस्टेंस को ट्रेवल करती है, वन एट्टी को करती है। What is the average speed of the car, तो कार की स्पीड क्या होगी, स्पीड इक्वल टू फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी डिस्टेंस वन एट्टी है, टाइम थ्री है, तो थ्री से हम वन एट्टी को डिवाइड कर देंगे, ठीक है, वन एट्टी को डिवाइड कर देंगे थ्री से, तो वह आ जाएगा सिक्सटी, ठीक है। तो सिक्सटी किलोमीटर पर आवर्स आपकी कार की स्पीड हो गई। ओके, अगर आपको इसका अभी भी आंसर देखना है तो देख लो, देखो ये आपका आंसर देख लो, ठीक है। तीन आवर्स आपका टाइम है, डिस्टेंस आपकी ये है, डिस्टेंस अपॉन टाइम फार्मूला होता है वन एट्टी अपॉन थ्री, और ये सिक्सटी आपका आ गया आंसर, ठीक है। ऐसे आपका दूसरा क्वेश्चन है, उसमें आपके जो डिस्टेंस है वो आपके थ्री फिफ्टी दे रखा है और आपका एवरेज स्पीड भी दे रखा है आपको फिफ्टी किलोमीटर्स पर आवर का, ठीक है। अब आपको इसमें क्या निकालना है, टाइम निकालना है कि कितना टाइम में कवर ये डिस्टेंस होगा, ठीक है। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड है, ठीक है, ये आपकी स्पीड है फिफ्टी किलोमीटर पर आवर्स की, तो हम डिवाइड दे देंगे, तो जीरो है, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और फाइव से सेवन टाइम्स ये कैंसिल हो जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो सेवन आवर्स आपका ये आ जाएगा आंसर। टाइम कितना आ जाएगा, सेवन आवर्स। और ऐसा ही आपका सी वाला क्वेश्चन है जिसमें आपको स्पीड दे रखी है, गर्ल्स जो साइकिल राइड करती है उसकी स्पीड है एटीन किलोमीटर पर आवर्स, ठीक है, और टाइम उनको लगता है ट्वेंटी मिनट्स में, तो डिस्टेंस फाइंड करनी है इसमें, ठीक है। तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब ये फॉर्मूला अलग अलग नहीं होता है, एक ही फॉर्मूला होता है। तो स्पीड है इसकी एटीन, टाइम है ट्वेंटी, तो एटीन इंटू ट्वेंटी कर दो, ठीक है, एटीन, अच्छा अच्छा हाँ ठीक है, ट्वेंटी अपॉन सिक्सटी आ गया आपका, एक मिनट रुकना, अच्छा अच्छा एटीन किलो आवर्स और बीस मिनट में, ठीक है। तो ट्वेंटी और अपॉन हम कर देंगे, मिनट्स में है ये, तो इसको पहले चेंज करेंगे सेकंड्स में, तो ये सेकंड्स में आ जाएगा, एक मिनट मिनट्स में, तो इसको वो बना लेते हैं, क्या बोलते हैं, हावर्स, ठीक है, पॉइंट इसमें सिक्स का डिवाइड कर देंगे तो हावर आ जाएगा टू अपॉन सिक्स आवर। ऐसे हम स्पीड अपॉन आप टाइम लिखेंगे तो टू अपॉन सिक्स लिखेंगे, सिक्स ऊपर आ जाएगा, टू से कट जाएगा, ठीक है, तो आपका सिक्स किलोमीटर आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका, हम फोर्थ वाला देख लें। फोर्थ वाला क्वेश्चन ये रहा आपका, देखो Raghav walked a distance two seventy metres and house to take three minutes, इतनी डिस्टेंस को तीन मिनट में कवर कर लेता है, तीन मिनट में होती है आपकी सेकंड वन एट्टी सेकंड, तो टू सेवेंटी को हम डिवाइड कर देंगे वन एट्टी से, ठीक है, देखो 270 को हम डिवाइड कर देंगे 180 से, 180 कैसे, 60 इंटू थ्री, और ये आ जाएगा आपका आंसर 1.5 मीटर पर सेकंड के हिसाब से। उसकी स्पीड क्या आ जाएगी राघव की, 1.5 मीटर पर सेकंड। ठीक है, यहाँ से नोट कर लीजिए। आगे ई वाला लास्ट न्यूमेरिकल है, ये देख लो। A man was driving his car at the speed sixty, sixty kilometre hours की स्पीड है उसकी, and how far to time travel in पाँच hours moves the same distance. Okay, ये कह रहा है कि फाइव आवर्स में वो कितने डिस्टेंस को कवर कर लेगा। ठीक है, तो डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, यानी कि आप स्पीड को टाइम से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव सिक्स या थर्टी, यानी थ्री हंड्रेड किलोमीटर की डिस्टेंस को वो क्या कर लेगा, कवर कर लेगा। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। आप चाहे तो इसका सॉल्यूशन भी देख सकते हो। कार की स्पीड सिक्सटी किलोमीटर आवर्स है, फाइव आवर्स इसको कंप्लीट करने में लगते हैं, तो आपका जो डिस्टेंस आ जाएगा सिक्सटी इंटू फाइव, यानी कि थ्री हंड्रेड किलोमीटर कवर करेगा वो फाइव आवर्स में। तो बच्चों ये आपके सारे क्वेश्चन आंसर मैंने कंप्लीट करवा दिए हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ठीक है, और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सपोर्ट करें, बिकॉज चैनल में सब्सक्राइबर बहुत कम हैं। मैं चाहता हूं कि आप जैसे सभी बच्चे यहाँ पर अच्छे से पढ़ाई करें। चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर आपके कोई इश्यूज हों, कोई डाउट्स हों, ठीक है, आप कमेंट बॉक्स में उन्हें लिख सकते हो। मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। Thank you, bye.